चीनी मिल्स की प्रमोटर अवंतिका सरावगी मौजूद हैं, जो कि एग्री कारोबार में एक बेहद जाना माना नाम है। बलरामपुर चीनी मिल्स में कमान संभालने वाली अवंतिका प्रमोटर ग्रुप की चौथी पीढ़ी की सदस्य हैं। कैलिफोर्निया के स्क्रिप्स कॉलेज से बीए ऑनर्स करने के बाद 2019 में कारोबार की जिम्मेदारी संभाली। अवंतिका चीनी सेक्टर को नई ऊंचाई पर ले जाना चाहती हैं और आइए जानते हैं उनसे कि क्या उनका Vision है और क्या आगे वो बलरामपुर चीनी के लिए करना चाहती हैं। अवंतिका जी, गुड मॉर्निंग। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। पहले तो ये बताइए कि आपने ये बिज़नेस ही ज्वाइन करने का क्यों सोचा, क्योंकि आपके पास तो काफ़ी एवेन्यूज़ रहे होंगे, और आपका Vision क्या है बलरामपुर चीनी को लेकर?
Uh, सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद मुझे अपने शो पे इनवाइट करने के लिए अनुज जी। uh, मैंने मैंने इस बिजनेस को क्यों चुना, मुझे लगता नहीं कि मैंने इस बिजनेस को चुना, पर समहाउ इस बिजनेस ने मुझे चुन लिया। uh, मैं आपको अगर सच बताऊं तो कोई प्लान्स नहीं थे इनिशियली uh, जब मैंने बिजनेस ज्वाइन किया था। uh, उसके पहले मैं सोच रही थी that I might become a big restaurateur और uh, मैं शायद फोटोग्राफी और उन सारी क्रिएटिव फील्ड्स में जाऊं, पर समहाउ जो खून की पुकार होती है वो आ ही जाती है। uh, तो 2019 में जब uh, मैंने ज्वाइन किया, uh, मेरी दादी जी उस समय uh, जीवित थी, पर उन्होंने uh, काम से स्टेप डाउन ले लिया था। एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग, जब से मैं एक साल की बच्ची हूँ तब से हर साल समर और विंटर वेकेशंस में हम लोग फैक्ट्री जाया करते थे। तो एक तरीके से मेरी कॉलेज वहां से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी थी और ट्रेनिंग वहां से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी थी। और जब बिजनेस ज्वाइन किया तो ऐसा लगा कि घर आ रही हूँ।
ओके, अच्छा, आपने एक चीज़ जो मुझे कही थी कि आप ऑब्वियसली अब क्योंकि आप नेक्स्ट जेन से बिलोंग करती हैं और uh, हम सबका फोकस एक एनवायरनमेंट पे रहता है और शुगर केन बिजनेस में एक uh, हमेशा से एक कंसर्न ये रहा था कि उसका एनवायरमेंटल इम्पैक्ट क्या होता है, तो उसके ऊपर भी आप काफ़ी फोकस कर रही हैं, तो बिजनेस को इम्पैक्ट किए बिना वो कैसे पॉसिबल है?
That's a very good question. तो uh, एक बहुत सारी मिथ्स होती हैं uh, हर चीज से associated. For example sugar cane में सबसे बड़ी मिथ है कि it is a water guzzler, मतलब पानी का बहुत ज्यादा uh, उसमें नीड है दूसरे क्रॉप से ज्यादा, रादर दूसरे एथेनॉल प्रोड्यूसिंग क्रॉप से ज्यादा, जो कि uh, मैं इन्हीं चीजों को पर्सपेक्टिव में भी डालती हूँ कि आप अगर किसी चार महीने के क्रॉप को किसी बारह महीने के क्रॉप से कंपेयर करेंगे तो ऑब्वियसली पानी की लागत आपको लगेगी ज्यादा बारह महीने वाले क्रॉप में, बट इसकी ये इसका ये मतलब नहीं कि सच में आ, वो ज्यादा है।
तो एक तो हमें कंपैरिजन ठीक तरीके से करने चाहिए, जो कि मैं कहती रहती हूँ, और दूसरी चीज की जो वाटर रिक्वायरमेंट होती है क्रॉप्स को, उनसे ज्यादा हम लोग नॉर्मल ट्रेडिशनल वेज में देते रहते हैं। तो डेफिनेटली किसानों से एंगेज करना और उनको बताना, दिखाना एंड उनको चीजें भी उपलब्ध करवाना जिससे इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट शुगर केन का एनवायरनमेंट पे कम हो सके, जैसे कि पानी की बचत, दूसरे केमिकल फर्टिलाइजर्स और केमिकल इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड की अगर बात की जाए, हम लोग बायो पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड पे बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। हमने स्मॉल स्केल की अपनी प्लांट भी लगाई है और हम अपने ग्रोअर्स को खुद ही ये सारी चीज़ें प्राप्त करवाते हैं और उनको जितना हो सके मैकेनिकल और बायो कंट्रोल पे हम डालना चाहते हैं। इनसे आप बिलीव नहीं करेंगे, इनसे इनके पैसों की भी बचत होती है, क्रॉप भी बेहतर होती है और हमारे बिजनेस के लिए तो ऑब्वियसली ये सारी चीजें अच्छी होती ही हैं।
अच्छा, ऑब्वियसली आपका एक बिजनेस का बहुत बड़ा एरिया यूपी में है और हमने काफ़ी पॉलिटिकल चेंजेस भी देखे हैं वहाँ पर। एक समय पे एकदम सिक्लिकल बिजनेस होता था, किसानों को कई बार अच्छे पैसे मिलते थे, कई बार नहीं मिलते थे। आ, अब आप क्योंकि नेक्स्ट जेन से बिलोंग करती हैं, कंपनी की ग्रोथ में किसानों को भी उसी हिसाब से पार्टिसिपेशन मिले, इसके लिए आप क्या कर रही हैं?
बिल्कुल, आई थिंक कि अगर हम आ, किसानों की बात करें और हम प्रधानमंत्री आ, का जो सपना है कि किसान की आय दुगनी हो, अब एक ही फसल बचती है हमारे पास जिससे किसानों की आय हम दुगनी कर सकते हैं और वो है गन्ना। क्योंकि जितना आप लालन पालन पोषण गन्ना को देंगे वो उतनी ही यील्ड आपको देगा। ये चीज और किसी भी क्रॉप में पॉसिबल ही नहीं है, ना ही मेज ना ही राइस। हालांकि ऑफ कोर्स वो भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है एथेनॉल मिक्स के लिए, पर गन्ने में जो समृद्धि लाने की क्षमता है वो और किसी भी क्रॉप में नहीं है। तो जैसा कि हम लोग की जो यील्ड आती है एवरेज फार्मर की, अभी बहुत गुंजाइश है उसको दुगनी करने की। तो पॉलिटिकल सिनेरियो की अगर हम आ, बात करें तो ये हमारे लिए एक बहुत अच्छा निर्देश हुआ। प्राइस एक जगह पर है, प्राइस बढ़ती है, थोड़ी थोड़ी बढ़ती है, दस रुपए बढ़ जाएगी ऐसे कुछ शायद, पर जब यील्ड बढ़ती है तो वो डेढ़ गुनी दो गुनी हो सकती है। तो इसमें सिर्फ थोड़ी सी मेहनत और सही समय पर सही चीजें करने की जरूरत है। कोई जरूरी नहीं कि हम खर्चा बढ़ाकर ही यील्ड अच्छी पाएंगे। तो ये सारी चीजें हम लोग डेफिनेटली गवर्नमेंट के तरफ से भी बोलते हैं, अपने तरफ से भी बोलते हैं। और एक चीज जो मैं गवर्नमेंट के बारे में कहना चाहूंगी वो है कि जो आ, हमारे बिजनेस के लिए उन्होंने एक इजी फ्लो ऑफ बिजनेस किया है। फॉर एग्जाम्पल मैं अपने छोटे से दृष्टिकोण से अगर समझाना चाहूँ तो जब मैं छोटी थी और जैसा कि मैंने कहा हम लोग फैक्ट्री जाया करते थे महीने दो महीने के लिए, तो उस समय मुझे कभी भी अनुमति नहीं थी कि अंधेरा हो जाए और मैं बाहर निकल जाऊं फैक्ट्री के।
आज के दिन पे डिनर पे अगर 11 बजे रात को भी कोई मीटिंग खत्म होती है, मैं दूसरे फैक्ट्री जा सकती हूँ और फिर वापस लखनऊ आ सकती हूँ और मुझे कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। अब ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात करें तो यही है मेरे लिए ease of doing business.
हम्म, okay. आ, तो इस समय शुगर बिजनेस में आप किस तरीके की प्रॉफिटेबिलिटी देखते हैं? क्योंकि एक समय पर तो ये साइक्लिकल बिजनेस होता था, हम चार साल की साइकिल की बात करते थे, उसके बाद लॉसेस आ जाते थे। अब इस समय बिजनेस में आपको क्या पोटेंशियल दिख रहा है जिसमें आप एक विजिबिलिटी बता सकती हैं कि किस तरीके की विजिबिलिटी दिख रही है आपको?
आई थिंक सारे लोग अग्री करेंगे कि साइक्लिकलिटी ऑफ शुगर और शुगर केन बिजनेस एथेनॉल के आगमन से कंप्लीटली जीरो हो चुका है। प्रॉब्लम यही हुआ करती थी कि कैश फ्लो का एक साइकिल ठीक से नहीं बैठ पाता था, क्योंकि चीनी तो बनाएंगे पाँच छह महीने के लिए और आपको बेचना है पूरे साल में। फिर जिस साल चीनी ज्यादा तो प्राइस कम, और एक्सपोर्ट के लिए सब्सिडी एंड पावर के बहुत ड्यूज हुआ करते थे, जो कि अब ये सारी चीजें एथेनॉल के आने से एक कैश फ्लो हमारे अच्छे सिनेरियो में आ गया है। हम सिर्फ चीनी से नहीं पर हम एथेनॉल बेचकर भी आ, आ, कुछ अपना कैश फ्लो बढ़ा सकते हैं। तो चीनी की स्टॉकिंग कम हो गई है। आई मीन इस साल तो uh, मेरे हिसाब से हम लोग ऑलमोस्ट नेक टू नेक चलेंगे या फिर थोड़ी सी uh, बढ़ोतरी होगी स्टॉक में वन मिलियन टन्स में भी। पर uh, इसके अलावा जो गवर्नमेंट ने एथेनॉल प्रोग्राम बिठाई है, इसकी वजह से हम एक्सपोर्ट करें या ना करें, वर्ल्ड मार्केट में कुछ हो या ना हो, हमारा देश बिल्कुल सिक्योर हो गया है। और साइक्लिकलिटी वाली शब्द शायद अब हमें भूल जानी चाहिए चीनी के बिजनेस के बारे में बात करते हुए।
ओके अवंतिका जी, आज हमारे पास इतना ही समय है। मैं आपके साथ एक स्पेशल शो करना चाहूँगा। आप इनफैक्ट आपके साथ और विवेक जी के साथ, दोनों के साथ शायद एक शो करें आपके किसी एक प्रीमाइस पर, और मैं पूरे बिजनेस को समझना चाहूँगा आपसे। लेकिन आज हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और आपको all the best.
Thank you so much.